नमस्कार मैं राजा कुमार स्वाइब करता हूँ आपके अपने वाइक यूटूब चैनल प्रेडिक्शन राजा में दोस्तों यहां पर हम बात करने वाल हैं इंग्लीज वमेंस और डीडी का जो मुकावला खिला जाएगा दब ब्लेज वर्सेस थंडर के बीच में इसको ले सब्सक्राइब करेंगे लेकिन यहां से आप लोगो में अच्छा रेंक दिलवाना है और दोस्तों जैसे कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया है कि गीववे सभी वीडियो में होगा तो छोटा मैच हो याफिक बरा मैच गीववे रहेगा तो रहेगा अब इसमें करना क्या कि अदिक पंट कौन देने वाली है जस आपको कुछ ऐसे यहां पर लिखनी है कमेंट में चले जाना है बैटिंग लिंग के आपको जो भी पिल्यड लेगे सबसे अधिक पंट देंगी उसका नाम लिख देना है और ध्यान रखेगा पाँच वाय हमारे यहां पर वीनर बने जो पहले पांच सही जवाब होगा उन सभी वाई को पांच पांच सो रिपीज बिल्कुल रियल कैस मिलने वाला है जहां पे मल्टीपल कमेंट्स एलाउड हैं लेकिन ध्यान रखेगा एडिटीड कमेंट्स यहां पे एलाउड नहीं होगा और मतलब डेडलाइन जब क्लोज ह जाएंगे उसके बाद अगर कोई कमेंट करते हो वह वैलिड नहीं होगा इसके लिए वीडियो को आपको लैक कर लेने हैं और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेने हैं अगर आप अपने फ्रेंड्स किसी से भी सियर कर लेते हो तो आपके विनिंग चांसे ब बिल्कुल रियल क्यास वैन्यू को लिगे बात करेंगे मुकाबला खिला जाएगा ट्रेंट वीज नौटिंगम में और यह जो विकेट होती है ना वो कमप्लीट स्पिन ट्रेक वाली आपको नहीं दीखेंगी मैं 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 मैच में करता हूं कि यहां प्यापको दिखेंगे वाली विकेट लेकिन इस मैच में आपको दिखेंगी बैलेंस वन विकेट थोड़े बहुत बैटर्स को यहां पर एज राने वाली हैं लेकिन बैटर्स को भी एज होंगी तो हैं तो मैंसी मैच आप 300 पलस का तो टागेट देखोगे नहीं 200 पास का टागेट आप उमीद करक हैं 80 परसेंट अब आई हम कुछ स्टेक्स को लेकि बात कर लेते हैं सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे विकेट टेकिंग लास्ट पांच ओडिडी मैच टोटल विकेट गिरें 61 जहां पर पे पेसर को मिलें सिर्फ 22 विकेट स्पीनर के खाते में 35 विकेट लेकिन ओमेंस म जिती हैं दो और फंडर जिती हैं दो लेकिन यहां पे मुझे व्ले मजेंग नज और रही हैं और यहां पर आपको द्यान से देखनी यहीं पर आपको बता दूँगा कौन-कौन आपके लिए जैकपोट मिला रहने वाली है और किस-किस का रॉल क्या रहने वाला है एक बात आप सबसे पहले सुलो इस मैच में टाउस का किरदार सब से जादा होगा टाउस जो आपने मतलब कहते हैं कि अनलैसिस कर ली और आपकी टाउस के बाद मेरे टीम में अगर कुछ फिर बदल होती है उसका अपडेट में आपको टेलीग्राम चैनल के उपर दे दूँगा टेलीग्राम चैनल से जुरने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में वहाँ पर जाने क के बाद सबसे टॉप केमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक उसके उपर क्लिक करके सभी भैको टेलीग्राम चैनल से जरूर जोइन करके रख लेनी है फिलाल जो मेरी फेंटेस्टी की टीम में मैं आपको बताऊंगा कुछ की बेटरीन स्पीनर हैं कि व हमन् मैं तो पहले सुचा था पर किसी गनन यहां पर पैस आगया पेशल गंदवाज लेकिन यह बी गय्मन है फिर यहां पर लूसे हिगंजर और यहां पर लूसे रूंजर उसके लबाल लूसी हिगं और यहां पर किस्टी गौर्डन सारा घल एंड इकलर इन पांस से आप अच्छा उमीद करना स्री में खार्ति कुछ एकाद वर आपको डालते नहीं आ सकती हैं बात करेंगे थंडर का इगलेंड की एक में तरिंग पिलियर में से मैं एक मतलब आखता हूं इमा लंब कुल लेकिन गंदवाजी आने कर दियें जो कि एक म सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर आपको दिख जाएंगे गंदवाजी में के लिए अकलिस्टन और महीका गौर यह तीनों डालेंगी यह च्छा ओवर 10-10 अवर अलमुष्ट उसके लबा हना जोंस फवी ग्रहम और यहां पर एंदवाजी इन तिन चार के बीच में और सब्सक्राइब करेंगे तो दोनों टीम से स्टार्टर और डेथ वालिंग कौन डालेगा उसके उपर आपको पकर बनानी बिहदीद ज़रूरी है तो अगर हम बात करेंगे ब्लेज के सैट से जी वलिंजर एंडी क्लरक आपको दिखेंगे स्टार्टिंग और डालते वे और तो अगर आपको दिखेंगे एंडी क्लर्क और जी वलिंजर और थंडर के सैट से आपको दिखेंगे सौफिया क्लिस्टन और क्या अगर त्री मार्की बालर को लेके बात कर लेंगे तो थ्री मार्की बालर को लेके बात कर लेंगे सौफिय एकलिस्टन का रिजन सामनी वाले टीम की बल्यवाद जी इतना कमजोर है कि यह 4 या फिर 5 फर लेकि यहां पर जा सकती है पहले बल्यवाजी में कुछ आप इंसे बल्यवाजी में भी उमीद कर सकती हो फिर अगर यह टीम पहले गिंदवाजी करती है तो एक दो विकेट मिनियूम लेके जाएंगी प्लस 25 से 30 बैटिंग से कंटिबूसन दे देंगी फिर सारा गलेन पहले अगर यह गिंदवाजी करें तो यह भी 2-3 विकेट लेके जा सकती है प्लस इनसे भी आप 10-15 बैटिंग में उमीद कर सकती हो जब इनकी टीम पहले गिंदवाजी करेंगी तो यह बंचिद में विकेट लेके जा सकती है और किष्टी गॉणन की टीम अगर पहले बल्लेवाजी करती है तो इनसे आप थोड़ा वोथ बल्लेवाजी पर उमीद कर सकती हो बल्यवाजी में ठीक ठाक मतलब 25 से लेके 35 के बीच में और गिंदवाजी में भी विगेट लेके एकाध जा सकती है विगेट टेकर गिंदवाज है लेकिन सामने वाले टीम की बल्यवाजी थोरा सा मजबूत है क्योंकि उनके पास इमा लंब है एसे समेल अच्छी नोग खेल के आ रही है कैटी में एक है एफ है मॉडिस बेटी नेंड की नोग खेल के आ रही है रिसेंटली तो उनकी बल्यवाजी उनिट एस गंपर टू बलेज मजबूत है अब आइए हम बात करते हैं दोनों टीम लास्ट मुकाबला में कैसे परदोसन करके आ रही है तो यहां पर आपको देखने हो के मिल जाएगा दब बलेज लास्ट मुकाबला साथ विकेट से हार का रही है वो भी संडाइजर्स काफी कम जो टीम से यहां पर सामनी वाले टीम को लेके तो थंडर की तीम का देखेएगा लास्ट मुकाबला जो है यह भी विस्टर्ड स्टॉर्म के साथ हार के आ रही है सिक्स्टी शिक्स रन से जहां पर किये थी इमालम थाटीएट एस इसमेल की थी नो रन कैटी मैं किये थी अठ्थेश उसके लाब एफ है मोरिस किये थे सोला कित रिकलेट किये थे बतिस एंड दतानी जीरो सौफी एकलिस्टन दो कैटे क्रोश शतीस और मही का गौर की थी जीरो रन किंदवाजी में मही का गौर दस अवर उन्चास रन एक विकेट कैटे क्रोश नो अवर एक यावर रन जीरो विकेट पी ग्राहम आट अवर शेपर रन दो विकेट सौपी अकलिस्टन दस अवर 16 रन तीन इमाईडन तीन विकेट एफ है मोरिस साथ में 34 रन जीरो जीरो विकेट अब आईए यहां पर हम देख लेते हैं गिंदवाजी यूनीट की कौन कितने अवर के स्पेल यहां पर डाल सकती है तो मुझे लगता है अगर सेम स्कॉइट के साथ दोनों टीम जाती है तो यहां से मही का अगोर कैटे क्रॉस उसके लवा एक लिस्टन ये पांचों को 10-10 अवर के स्पेल डालना चाहिए लेकिन लूसी हीगम का और जीव अलिंजर का कभी कभी एक दो अवर के स्पेल कटेगा वो जाएगा सी मेकार्थी के खाते में कभी कभी ऐसा भी होता है जैसे कि मानलों मेकार्थी को दो अवर मिला वहां पर ये दो विकेट लेके चले गई तो इनका अवर एक्स्टेंट होके 7-8 भी हो सकता है अगर पॉइंट्स टेवल को लेके बात करेंगे तो जो गत तोरा वो गत मोरा वाली बात है यहां पर देखिएगा दब्लेज आठी में अस्तान पे हैं चार में से सिर्फ एक मुकावला जीती हैं तीन पेरागर करने वाला इनका भी है इसका लिंक आपको इसी वीडियो के सबसे टॉप कमेंट में देखिने को मिल जाएगा उसके उपर क्लिक करके सभी भैको टेलीग्राम चैनल से जरूर जोइन करके रख लेनी है यहां पर यहां पर तंडर की टीम की पहले बॉलिंग आती है तो मैं दोनों में से किसी एक के साथ जाओंगा एक्स्ट्रा गंदवाज यहां पर बलिंजर को ट्राइ कर लूँगा डेन आप्टर ऑल्लेंडर से एंडी क्लर्क एपाई मॉर्स एच इमिली जोंस को मैंने पहले बॉलिंग आये लेकिन अगर थंडर की पहले बैटिंग आ जाएंगी तो मैं में भी अपना वीशी एंडी क्लर्क सारा ग्लेंड में से किसी एक कर दो या फिर यहां पर मैं आफाई मॉर्स को भी क्याप्टन वीशी देखे जा सकता हूं इस मैच में आप लोग मीनी ज जरू ट्रेकिजेगा वस उसमें सिंपल सा काम करना है क्याप्टन से हम रख देना एक्लिस्टन वीशी बाह की जितने भी गिंदवाज है बल्लेवाज ड्रॉप कर दो बल्लेवाज मैक्सिम्म करेंगे 40-45-50 ठीक है लेकिन गिंदवाज ही में से एस गलेन हैं कैटे क्रोस है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइन जवाई कीजिए अच्छा खासावीन कीजिए और समझदारी से मेनी जील जील जरू ट्रै कीजिए धन्यवाद